Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूं सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूं फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card नहीं, pick a bracelet and pick a group reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि क्या है Apka Soul Purpose. आप सभी लोग मुझे बोल रहे थे ये टॉपिक लेकर आओ दी, आप टॉपिक लेकर नहीं आ रहे हो, तो फाइनली ये टॉपिक लेकर मैं आ गई। तो आज मैं देखने वाली हूँ कि Apka Soul Purpose kya hai, प्लस आप उसको पूरा कैसे कर सकते हो, क्या-क्या ऑब्स्टिकल्स आ सकते हैं और उनसे बाहर आपको कैसे निकलना है, ताकि आपकी जीवन की जो कठिनाइयां हैं, जो परेशानियां हैं, उनको आप फेस कर सकें या फिर उनको नज़रअंदाज कर सकें। ये तो नहीं कहूँगी कि परेशानियां पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि वो तो देखो नहीं होती हैं। <laughs> हम जहाँ पर हैं, जिस दुनिया में हैं, वहाँ पर परेशानियां तो देखो रहेंगी, लेकिन जब हम अपना soul purpose पूरा करते हैं तो बड़ी आसानी से उन परेशानियों से बाहर निकल आते हैं, उनसे सीख ले लेते हैं और उनका असर भी हम पर ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता। एक दो दिन के लिए या एक दो घंटे के लिए हमें थोड़ा सा बुरा लगता है किसी के व्यवहार का या किसी चैलेंज के लिए जो कि हमें पसंद नहीं था, हम नहीं चाहते थे पूरा करना, लेकिन उसके बाद हम उसको सेलिब्रेट करना शुरू कर देते हैं, एंजॉय करते हैं कि अरे आजा भाई आजा, दिक्कत तेरे से भी बात करते हैं, आजा, ऐसा हो जाता है हमारा एटीट्यूड। तो वो हम आज करने वाले, सीखने वाले हैं कि कैसे होगा संभव। <laughs> सो फटाफट से आप लोग तैयार हो जाइए इस रीडिंग को देखने के लिए। ये है पिक अ ब्रेसलेट रीडिंग, तो ब्रेसलेट्स मैं रखूंगी, लेकिन कल के जैसे कार्ड्स भी रखने वाली हूँ। जो मैंने कल किया था ना कि कार्ड्स रखे थे और फिर मैंने बाद में आपके मैसेजेस खोलकर पढ़े थे, तो वैसा ही करने वाली हूँ। और पिक अ ग्रुप रीडिंग भी है, तो ग्रुप्स जो है वो मैंने आपके बर्थ डेट के हिसाब से बनाए हुए हैं, क्योंकि soul purpose का रीडिंग है। सो आप अपना बर्थ डेट देखिए कि कौन से ग्रुप में आता है, उसी ग्रुप को आपने चूज करना है और फिर वही रीडिंग आपने देखनी है। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। कार्ड्स आपके सामने ही मैं शफल करके रखूंगी। हम्म, group number one, group number one, group number one. हाँ, सिर्फ एक कार्ड ही चाहिए। Group number two, Group number three. Okay, so यहाँ पर अब मैं ब्रेसलेट्स रखूंगी आप लोगों के लिए। हम्म, ओके, ये ले लेते हैं। ये है ग्रीन एवेंचरिन, बहुत ही सुंदर प्यारा सा ब्रेसलेट है, क्रिस्टल है ये। ये आपके हार्ट चक्रा को हील करता है, हीलिंग के लिए बहुत अच्छा है। आ, और यहाँ पर इसीलिए कलर ग्रीन है क्योंकि ये हीलिंग का कलर है। सो, ये है ग्रीन एवेंचरिन, ये यहाँ पर आएगा। उसके बाद रखते हैं, ओके, ये ले लेती हूँ। ये है हमारा ब्लैक टर्मलिन जो कि निगेटिविटी को भगा देता है। कई सारे लोगों का सवाल रहता है कि हम कौन सा क्रिस्टल यूज़ करें जिससे कि नज़र का असर हम पर ना हो। नज़र दोष जिनको रहता है कि बहुत जल्दी नज़र लगती है या बहुत निगेटिविटी उनको घेरती है, तो ब्लैक टर्मलिन बहुत अच्छा ऑप्शन है। ब्लैक ऑब्सीडियन भी चलता है इसमें, आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं जो भी अवेलेबल हो, ठीक है। दूसरा ये रहता है ऑप्शन आपके लिए, और तीसरा मैं रखूंगी, ओके, तो ये है पायराइट। और आप सभी लोगों को पता है कि ये कितना मैजिकल क्रिस्टल है। अगर आप वेल्थ अट्रैक्ट करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपका बैंक बैलेंस बढ़ता जाए बढ़ता जाए, तो आपको हमेशा पायराइट पहनना चाहिए या अपने पास रखना चाहिए। पायराइट का एंजल हो, चाहे पेबल हो, चाहे ब्रेसलेट हो, रिंग हो, या फिर ईयर रिंग्स हो, ये जो भी, मतलब अपने पास आप रख सकते हो इसको। नहीं तो इसका जो एक, एक काइंड ऑफ रॉक आता है, बड़ा सा पेबल टाइप, तो वो आप कॉर्नर में अपने ऑफिस के टेबल पर या कॉर्नर में रख सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे से ये काम करता है। घर पर भी रख सकते हो आप। इसकी पूरी डिटेल चाहिए तो आप मुझे बताना, मैं कम्युनिटी में शेयर कर दूंगी। तो ये तीन ब्रेसलेट्स रहे। अब इनमें से कौन सा आपको सिलेक्ट करना है आप देख लो। वीडियो ना आप पॉज कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो, अपना पूरा टाइम लगाओ, आराम से तसल्ली से एक ब्रेसलेट आप सिलेक्ट करो और उसके बाद रीडिंग देखो। कोई जल्दबाजी नहीं है और बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है। आराम से हल्के मन से रीडिंग्स देखा करो और खुश रहा करो, ठीक है। खुश रहना सीखो। <laughs> हाँ, रोके तो देखो क्या ही मिलेगा, कुछ मिलता होता तो मैं खुद ही आप लोगों को बोल देती कि भाई आज से रोना शुरू करो। <laughs> हम्म, देख लो।
Alright, so general reading है गाइस, जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है और ये एक Timeless रीडिंग है, बेशक <laughs> आप इसको कभी भी देख सकते हो। एंड genderless रीडिंग है, अगेन मैटर नहीं करता कि आप किस जेंडर कैटेगरी से हो, वो तो कोई भी रीडिंग के लिए नहीं करता। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 टैरोट फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर ज़रा भी भेदभाव नहीं होता है, तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, फ़र्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं, ठीक है। रेमेडीज में थोड़ा uh, क्योंकि इस फैमिली में हर एक रिलीजन के लोग हैं, मैं उनको खुद welcome करती हूँ और चाहती हूँ कि वो रहें, गाइडेंस उनको मिले इस फैमिली में रहकर और परेशानियों का हल उन्हें मिले, आगे बढ़े, वो ग्रो करें। बट रेमेडीज़ की जब बात आती है तो मैं शेयर नहीं कर पाती, क्योंकि मुझे मेरे रिलीजन का तो पता है, जैसे मंत्र चैंटिंग वगैरह क्या है, और सारे धर्म के लोगों का मुझे इतना अच्छे से पता नहीं है। तो क्या होता है रेमेडीज़ में कि जब आपको पता नहीं है तो फिर वही ना, आधा ज्ञान हानिकारक हो जाता है, तो आपको कुछ शेयर नहीं करना चाहिए। पता चला अच्छा तो हुआ नहीं, कुछ गड़बड़ हो गई, तो इसलिए मैं शेयर नहीं करती। सो मैनिफेस्टेशन के जो तरीके बताती हूँ ना, आप लोग वो सुना करो, उसे फॉलो किया करो। और रेमेडीज़ का तो अगर कोई मुझे ऐसा कोई एक्सपर्ट, कोई एक्सपीरियंस्ड इंसान मिल जाए जो कि रेमेडीज़ बताए मुझे यहाँ पर, क्योंकि हर धर्म के लोग हैं उनके लिए, तो बिल्कुल से मैं शेयर करूँगी। लेकिन अभी मुझे कुछ पता तो है नहीं। देखो मैं <laughs> अब यहाँ पर तो ज़ीरो बटा सन्नाटा हूँ, इसलिए मैं रिस्क नहीं लेती, क्योंकि मेरी फैमिली है, कुछ प्रॉब्लम हुई तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। और ये इसलिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि <laughs> कुछ लोगों ने मुझे बोला कि आप हमारे लिए रेमेडीज़ लेके नहीं आती। यही है कि मैं आ, अच्छी नहीं हूँ उसमें, जानती नहीं हूँ, ये रीज़न है। अदरवाइज़ आपको पता है मैं कुछ भी नहीं अपने पास रखती, पहले ट्राई करती हूँ फिर शेयर कर देती हूँ। ओके ऑलराइट गाइज, तो शुरू करेंगे हमारी reading. And guys, paid person readings, free tarot card readings या क्रिस्टल्स, इन सब की जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करें और कोई भी लिंक या व्हाट्सएप नंबर आपको शेयर किया जाए उस पर ना जाएं, स्पेशली अगर कमेंट आप करते हो वहां पर, या किसी का व्हाट्सएप या सॉरी व्हाट्सएप नहीं इंस्टाग्राम अकाउंट है wheel of fortune के नाम से या मेरे नाम से, और आपको वो बोल रहे हैं रीडिंग ले लो ऐसा कुछ, तो उन पर विश्वास नहीं करना है। इंस्टाग्राम पर रहना है अगर रेमेडीज वगैरह फॉलो करने के लिए, जानने के लिए, अपडेट्स लेने के लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप कनेक्ट हो सकते हो। वहाँ एवरी डे मैं कुछ कुछ तो लेकर आती रहती हूँ, तो आप देख सकते हो। ओके, चलो शुरू करते हैं हमारी रीडिंग, देखते हैं क्या कुछ आता है। All the best. Hey guys, तो जिन्होंने भी चूज किया है पायराइट को एंड ग्रुप नंबर वन को, तो चलिए देखते हैं Apka Soul Purpose kya hai, लेकिन उससे पहले देखेंगे मैसेज। तो मैसेज आज का क्या है आपके लिए? Surrender to setting limits. All right, तो ये उन लोगों के लिए है मैसेज जो कि कह सकते हैं पीपल प्लीजिंग है। पीपल प्लीजिंग का मतलब वो करना, आ, हमेशा वो करना चाहते हैं जिससे कि लोग खुश हों, भले ही उसमें आपका नुकसान हो रहा हो। आप जानते हो कि आपका नुकसान हो रहा है, फिर भी आप वो काम करते हो सिर्फ इसलिए क्योंकि सामने वाले को बुरा नहीं लग जाए। तो उनके लिए संदेश ये है कि थोड़ा सा ना बाउंड्रीज बनाना जरूरी है। समटाइम्स नो कहना भी जरूरी है, समटाइम्स अपनी नीड्स सामने रखना भी जरूरी है, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे जहां पर आप काम करें, प्रोफेशनल लाइफ है वहां पर भी। अम, अब हो सकता है आपका डेस्टिनी नंबर टू है, सेवन है या एट है। इन लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो ना नहीं कह पाते दूसरों को खुश करने की वजह से, मतलब अंदर से ना निकल नहीं पाता, ऐसे अंदर से कहीं से तो चलता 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 गले तक आता है या वहां अटक जाता है, ऐसा हाँ बोल देते हो ना जो है बाहर आते आते हाँ में चेंज हो जाता है, ऐसा होता है। मैंने देखा है कई बार, सामने से देखा है <laughs> मेरे फ्रेंड्स है कुछ ऐसे। तो मैं भी, आपका भी वही नेचर है, वही डेस्टिनी नंबर हो सकता है। क्या होता है लोगों के साथ कि क्योंकि इतने इमोशनल होते हैं, सेंसिटिव होते हैं कि कई बार ना बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज को ये खो देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो जैसे आपको किसी ने मौका दिया कि आपको किसी और कंट्री में जाना है और बहुत अच्छा एक जॉब है, वहां पर वो चाहते हैं कि आप वहां सेट हो जाओ, बढ़िया सी सैलरी मिलेगी, लेकिन क्योंकि आप फैमिली से दूर रहोगे तो आप उस अपॉर्चुनिटी को आ, ना बोल देते हो, मतलब मुझे नहीं जाना, जॉब नहीं करना, फैमिली के साथ रहना है। बाद में लगता है यार क्यों किया, या फैमिली बोल देती है कि बेटा क्यों किया ऐसे, हम लोग रह लेते, आपको जाना चाहिए था, ऐसा यह होता है। या फिर मान लो जैसे यहाँ पर है कि आपको नो कहना सीखना चाहिए, ऐसा हो सकता है मान लो आप जहां पर जॉब करते हो, जिस भी कंपनी में हो, वहां पर आपका स्टाफ है, कोलीग्स हैं आपके, सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट रिस्पॉन्सिबल आप ही हो। अब आपके बॉस को ये पता है और उनको ये पता है कि बाकी के जो लोग हैं ना वो गलतियां करते रहते हैं, कोई कुछ भी उनको प्रोजेक्ट दिया तो गलती करेंगे। तो आपके बॉस ने क्या सोचा कि भाई सबका काम उठा के ना इसको दे दो, इस लड़की को या इस लड़के को दे दो, अपना सिरदर्द हटाओ, हमें काम मिल जाएगा, बात खत्म। अब उनको नहीं है इस बात की चिंता कि आप पर कितना प्रेशर पड़ रहा है, ओके, आपको दे दिया। अब यहाँ पर नाइंसाफी क्या होती है कि सबका काम आप करोगे लेकिन सैलरी तो आपको मिलेगी नहीं सबकी, है ना, तो सैलरी तो आपको आपकी ही मिलेगी, लेकिन काम आपको सबका मिल गया। और अगर आपसे गलती हुई क्योंकि काम ज्यादा है तो उस पर डांट भी आपकी ही पड़ेगी, ओके। और आपको ये पता है कि आपके साथ ये गलत हो रहा है लेकिन आप ना नहीं बोलोगे, तो मैं भी ऐसे सिचुएशन में आप फंसते हो। ये घर पर भी हो सकता है कि घर पर भी होता है ठीक है कि मम्मा ने पापा ने आपको काम दे दिया और सारे भाई बहनों को कि अरे ये तो जानते नहीं है, इनको छोड़ दो, उनको सिखाएंगे नहीं, ये कर देंगे कि इनको दो ही मत काम, ऐसा। तो मे बी आपका नेचर है। तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि भाई थोड़ा सा ना बाउंड्रीज बनाना सीखो, नो कहना सीखो। अब नो कहना इतना आसान नहीं होता, जानती हूँ बहुत से लोग यहाँ पर बोलेंगे कि हाँ मैम हम जानते हैं ये चीज जरूरी है, लेकिन हम कर नहीं पाते। जब हम सामने वाले का फेस देखते हैं ना तो हमें बुरा लग जाता है। हाँ, जब आप नो कहोगे उनके फेस पर बारह बजेंगे, लेकिन कोई बात नहीं, एक भी बजता है, घड़ी बारह पे नहीं अटकती हमेशा, ठीक है। तो थोड़ा प्रैक्टिस करो। <laughs> ओके, ये आपके लिए जरूरी है, नहीं तो पता क्या होगा, आपके काम अटकेंगे, ऐसा है। ऑल राइट, तो अब हम देखेंगे Apka Soul Purpose kya hai और क्या गाइडेंस है आपके लिए। तो एक गाइडेंस तो देखो आपको शुरू में ही मिल गया कि आपको बाउंड्रीज अपनी बनानी है, चाहे वो रिलेशनशिप हो चाहे वो आपका प्रोफेशनल लाइफ को लेकर ही क्यों ना हो। आपको बाउंड्रीज भी सेट करनी है, आपको अपनी नीड्स भी बतानी है। ऐसा नहीं कि रिलेशनशिप में भी ना कि आप अपने पार्टनर को प्यार करते जा रहे हो करते जा रहे हो, सामने वाला आपको समझ ही नहीं रहा, क्योंकि आप बता भी तो नहीं रहे, आप कह रहे हो वो खुद ही समझ ले, नहीं समझ रहा अगर तो नहीं बताओगे तो इसमें आपका नुकसान होगा, है ना। तो बताओ, अपनी नीड्स बताओ, खुल के बताओ, करो ये काम करो, प्रैक्टिस करो, हो जाएगा। सो let's see क्या है Apka Soul Purpose. Ten of coins. Family बहुत मैटर करती है आपके लिए। अगर फैमिली नहीं है, आपके रिलेटिव्स नहीं है, खुश नहीं है, तो आपको बहुत तकलीफ होती है। फैमिली के लिए कुछ भी करेंगे, कितना भी कॉम्प्रोमाइज करेंगे, या फिर फैमिली इतनी डोमिनेटिंग है कि आप उनका विरोध नहीं कर सकते, लेकिन ये बहुत कम लोगों के लिए है। मुझे लग रहा है कि आपके मन में ये चीज रहती है कि you know family में सभी लोगों को मैंने खुश रखना है, ये वाली चीज है। फैमिली नहीं तो कुछ नहीं, ऐसा। Five of cups, but the same time आपको लगता है कि आपकी फैमिली आपको नहीं समझती, उनको नहीं समझ आता है कि आपको क्या अच्छा लगता है क्या बुरा, आपको किस चीज की नीड है, आपकी नीड का उन्हें ख्याल नहीं रहता। ऐसा भी लग रहा है बहुत से लोगों के लिए कि शायद बहुत छोटी उम्र से आपने जिम्मेदारियों को उठाना शुरू कर दिया। फॉर एग्जाम्पल, कुछ लोगों के लिए मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, मैं चैनल कर रही हूँ तो देखिएगा कितने लोगों से रेजोनेट होता है। मान लो आप प्लस वन या टू में थे, उस वक्त शायद आपकी मम्मा प्रेग्नेंट थी और बेबी आया, और उसके बाद उनकी हेल्थ शायद उतनी अच्छे से, मतलब उतना इम्प्रूवमेंट नहीं आया जितना कि आना चाहिए, उनको थोड़ा बेड रेस्ट वगैरह बोला गया। तो उस समय आपको सारी जिम्मेदारियां पूरी करनी पड़ी, सारे काम आपको करने पड़े, और फिर ऐसा हुआ कि आप पर ही सारा काम आ गया। आपकी मम्मा ठीक भी हो गई, लेकिन फिर वो चीज़ वापस नहीं हुई कि अभी मम्मा को हैंडल करना है, आपने ही सब कुछ हैंडल किया। या अगर आप मेल हैं तो फादर हो सकते हैं माँ की जगह, कि उनको कुछ हेल्थ इश्यूज थे जिन जिसका ट्रीटमेंट चल रहा था और आपने उस वक्त सारी जिम्मेदारियां उठाई, और उसके बाद ऐसा हुआ कि वापस वो जिम्मेदारी उन पर गई नहीं, आप ही करने लग गए।
आ, हम्म तो एक तरीके से माता पिता की जगह आपने ले ली, पता नहीं चला लेकिन ये हो गया। थ्री ऑफ कॉइन्स में भी आप ही हैं वो व्यक्ति जो अर्न भी करते हैं, जो बोलते हैं ब्रेड विनर, तो मे बी आप ही सभी की इच्छाएं पूरी करना, अपने भाई बहनों को पढ़ाना लिखाना, वो सारी सारे काम करना, या कोई और भी अगर आ जाता है तो उसकी भी जिम्मेदारी उठा लेते हो, यानी कि पैसा कमाना, घर देखना, सब कुछ आप पर ही है। एंड फोर ऑफ सोर्ड्स की यहाँ पर एनर्जी है और इस दौरान आपकी खुद की एनर्जी कई बार लो हो जाती है, लेकिन आपकी एनर्जी वापस से उस I mean high energy level पर आप कैसे पहुंचे उसके लिए कोई सोचने समझने या बताने वाला नहीं है, ऐसा है। इस चीज का बहुत बुरा लगता होगा, हेल्पलेस फील करते होंगे, पेनफुल एनर्जी है, अकेलापन है, बड़ी फैमिली है, रिलेटिव्स हैं, सब हैं, लेकिन फिर भी अकेलापन अंदर है जो कि फाइव ऑफ सोर्ड्स के साथ आता है। प्लस यहाँ पर कई बार आपको ये भी लगता होगा कि लोग आपको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, चाहे फैमिली हो, चाहे वर्क प्लेस हो, चाहे फ्रेंड्स हो। लोग जानते हैं कि आपको क्या महसूस होगा जब वो कुछ बातें कहेंगे, कुछ ऐसी बातें हैं जो आपके दिल को बहुत लग जाती हैं। तो जब भी आपकी फाइट होती है घर पर या आपके फ्रेंड्स के बीच, तो जानकर वो वही वाला पॉइंट बोलते हैं आपको कंट्रोल में लेने के लिए, ऐसा आपको लगता है। और हो सकता है ऐसा हो भी, क्योंकि ये दोनों कार्ड्स कहीं ना कहीं सी एक जैसे हैं। किसी को दिखाते भी नहीं हो कि तकलीफ में हो, परेशान हो, रोते भी हो तो रूम में अंदर जाकर रोते हो क्योंकि दिखाना पसंद नहीं है। और एक ये भी हो जाता है कि एम्परर की अगर एनर्जी में हो, आई मीन फादर फिगर की एनर्जी में हो, तो रोना वो जमता भी नहीं है, तो ये भी है। आ, लक कब काम करेगा, ये सवाल आपके मन में हमेशा बना रहता है और मे बी यही सवाल आपको tarot कार्ड रीडिंग्स में खींच कर लेकर आया, क्योंकि आपको ऐसा लगा कि सब कुछ तो आपने ट्राई कर लिया लेकिन काम बना नहीं। जो हम कहते हैं ना, मेहनत करो मेहनत का फल मिलेगा, तो आप कहीं ना कहीं ऐसा सोचते हो कि लक भी उतना ही काम करता है जितनी मेहनत। लक कब तक काम करेगा, इस सवाल आपके मन में है। कंफ्यूज हो, बहुत कुछ आपने ट्राई भी किया इस दौरान, स्पेशलिटी में रहकर इनर वर्क और कई तमाम चीजें करी, कई लोगों से आप मिले, हर किसी से थोड़ा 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 ज्ञान आपको मिला, लेकिन जो कंप्लीट नॉलेज जो हम कहते हैं जिससे कि हमारी हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन, आई मीन जो, जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनका एक सोल्यूशन हमें मिले, तो वो क्या है, वो कहाँ से मिलेगा पता नहीं है। तो soul purpose I think तभी आपने ये वाला जो एक टर्म है वो आपने पिक किया कि ओके soul purpose अगर पूरा करते हैं तो हम इससे मुक्त हो जाएंगे। That's why आप ये रीडिंग देख रहे हो। एट ऑफ कप्स, हर किसी से डिटैच्ड हो, हर किसी से संतुष्ट हो, और आपको लगता है संतुष्टि एक ही जगह मिलेगी जब आप अपने पावर में आओगे, और अपने पावर में तब आओगे जब अपना soul purpose पूरा करोगे। सो, ये स्टोरी मुझे कहीं ना कहीं आपकी लग रही है। You want to celebrate your life and your journey, and आपको लगता है soul purpose पूरा करके आप वो सेलिब्रेट कर पाओगे। वेरी गुड, एक्चुअली ऐसा ही है। ओके, तो हम देखते हैं अब Apka Soul Purpose kya hai। Visualize healthy mind and body. Then we have aha तमस। तो लो एनर्जी अभी हाल फिलहाल में कुछ करने का दिल नहीं कर रहा। हम्म, बेड पर बैठे रहें, खाना पानी सब यहीं मिल जाए, आ, कुछ नया करना नहीं है, कुछ देखना नहीं है, किसी से बात नहीं करनी, आलस बहुत आता है, नींद बहुत आती है, ऐसा होता होगा आपके साथ, है ना? हम्म, हेल्थ से भी गए, वेल्थ से भी गए, वो वाली चीज ना, रिलेशनशिप से भी गए, कोई नहीं है अपना, ऐसा लगता होगा। हीलर। अच्छा, मैं देख रही हूँ कि जैसे यहाँ एट ऑफ कप्स आया, देन स्ट्रेंथ आया, और यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स भी है। ओके, और मैंने जो मैसेजेस पिक किए, और यहाँ पर तमस का भी कार्ड है, and visualize a healthy body and mind का भी कार्ड है। तो ये सारे कार्ड्स कहीं ना कहीं बताते हैं कि हेल्थ इश्यूज आपको काफी सारे रहे हैं, कुछ तो क्रॉनिक भी है, और आपने इतना ट्रीटमेंट वगैरह कराया है खुद का या फिर फैमिली में लोगों का कि अभी तो दवाइयों के नाम आपको ऐसे ही याद होंगे। अगर कोई आपसे बोले कि फीवर आ रहा है, आप ऐसे ही बता दोगे कि ये वाली दवाई ले लो, ये वाला कॉम्बिनेशन ले लो, राइट? हम्म, soul purpose ही वही है ना आपका, इसलिए। <laughs> फैमिली अगेन यहाँ पर ten of cup, ten of pentacle से शुरू हुआ था, एंड फैमिली अगेन यहाँ पर कार्ड आता है। हम्म, हम्म, ओके, एक कार्ड मैं और निकालूंगी, एनिमल्स। Soul purpose गाइस जो आपका है ना, वो है हीलर बनने का। एक गिफ्ट आपको, एक स्पेशल गिफ्ट आपको मिला है यूनिवर्स की तरफ से हीलिंग करने का। अगर आप ये सोचते हो ना कि सामने वाला हेल्दी हो जाए या सामने वाले की इच्छा पूरी हो जाए, तो वो इच्छा उसकी पूरी हो जाती होगी, आपके भले ना हो। आपने ये देखा होगा। या मान लो कि कोई बहुत दिनों से बीमार है, तकलीफ में है और उसका ट्रीटमेंट चल रहा है लेकिन काम नहीं कर रहा, और आप गए, आपने जस्ट उसको टच किया या फिर सिर्फ उसको अपने हाथों से कुछ खिला दिया या कोई दवाइयां दे दी तो वो ठीक हो जाता होगा। ऐसा ये चीज़ आप पता नहीं आपने ध्यान दी है या फिर नहीं, ये ध्यान देने की है क्योंकि ये चीज़ है आपके साथ। अब आगे से ना अगर ध्यान नहीं दिया है ना तो अब ध्यान दो कि आप अगर किसी भी बीमार व्यक्ति को ट्रीट करते हो तो वो कितने दिनों में ठीक होता है। मतलब सालों साल किसी का इलाज चले और एक से दो बारी आप उसको अपने हाथों से बना के कुछ खिला दो या दवाइयाँ दे दो या उसकी थोड़ी सी सेवा कर दो और फिर देखो कि कितना क्विकली वो ठीक होता है। आपको देखना पड़ेगा। ये एनिमल्स के साथ भी है, आपकी केयर एनिमल्स के लिए भी बहुत ज़्यादा कह सकते हैं एक ब्लेसिंग का काम करती है। और हो सकता है आपको एनिमल्स से प्यार भी हो, अगर नहीं है ये भी हो सकता है कि नहीं है <laughs> तो ये आपके कंफर्ट जोन से निकलने की चीज़ है कि मेरे पास बहुत से लोग आते हैं soul purpose की रीडिंग करवाने के लिए, तो जब मैं उनको बोलती हूँ कि आपको एनिमल्स का केयर करना है, वो कहते हैं अरे दी हमें तो बहुत डर लगता है। तो मैं उनको बोलती हूँ कि यही तो स्ट्रगल है, अब अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो और एक बार जब आपका कनेक्शन बन जाएगा एनिमल्स के साथ, फिर आपका ये डर भी भाग जाएगा और आप उन लोगों से ज़्यादा अच्छे से केयर कर पाओगे जो कि नहीं डरते एनिमल्स के साथ। तो चीज़ें ऐसे काम करती हैं समटाइम्स, क्योंकि हमारी कार्मिक क्लींजिंग भी तो होती है ना, दैट्स वाई। तो यहाँ पर ऐसा है, तो आपको वही बोला गया है कि आप एक हीलर बनो, क्योंकि ये गिफ्ट्स हैं आपके पास। आ, किनको हील कर सकते हैं? एक तो शुरुआत कर सकते हैं आपकी फैमिली से, और दूसरा आपके फ्रेंड्स, और उसके बाद एनिमल्स। अब इनकी हीलिंग आपको कैसे करना है वो आप देख लो। ओके, ये Apka Soul Purpose है। देखो बहुत से लोगों के लिए तो मैंने बताया है कि काफी सारी जिम्मेदारियां आप उठा ही रहे हो, बचपन से उठा रहे हो। अगर ये आपसे रेजोनेट कर रहा है तो कहीं ना कहीं आप अपना soul purpose कर रहे हो पूरा, लेकिन क्योंकि आपको पता नहीं है कि वो Apka Soul Purpose है तो आप उसको soul purpose के जैसे पूरा नहीं कर रहे, आप उसको ऐसे पूरा कर रहे हो कि करना पड़ रहा है, मतलब एक बोझ के जैसे, और वहां पर दिक्कत आ रही है। सो, अब जब आप ये आ, जानकर आ, ये अपनी ड्यूटी पूरी करोगे कि ये Apka Soul Purpose है, तो फिर ये बोझ नहीं रहेगा और आपकी लाइफ में जो ऑब्स्टिकल्स हैं वो भी कहीं ना कहीं दूर हो जाएंगे। दूर पूरी तरीके से हो जाएंगे ऐसा नहीं है, जो मैंने शुरू में भी, स्टार्टिंग में भी बोला वीडियो के, बट आप उनको फेस अच्छे से कर लोगे एंड आपका कोई काम रुकेगा नहीं, बेसिकली ऐसा होता है। सो हीलर बनना Apka Soul Purpose है। अब कैसे आप लोगों को हील करोगे वो आप देख सकते हो, किन लोगों को हील करना है वो मैंने आपको बता दिया, और शुरू कहाँ से करना है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो अगर आप फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठा रहे हो तो इसको लेकर आप परेशान मत हो, ऐसे मत सोचो कि आपकी किस्मत बुरी है। एक्चुअली यूनिवर्स ने आपको इस तरफ पुश किया है सो that आप उनकी हीलिंग करो और आपके जो, आपकी जो कार्मिक क्लींजिंग है वो होए और आपके काम बनने शुरू होए। आप कहीं ना कहीं उसको ठीक ढंग से नहीं कर पा रहे थे क्योंकि आपको पता नहीं था soul purpose है। अब आप अच्छे से करोगे, दिल लगाकर करोगे तो आपकी जो लाइफ के ऑब्स्टिकल्स हैं वो हटना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही साथ अगेन लिमिट से ज्यादा कुछ नहीं करना है। तो ये मैसेज आपको पहले से ही इसीलिए मिल गया क्योंकि यूनिवर्स को पता था कि ये सारे कार्ड्स आने वाले हैं। तो वही है कि अब मैंने आपको बता दिया कि Apka Soul Purpose है, तो पता चला आपने बाउंड्रीज ही हटा दी। तो वो नहीं करना है, अपना ख्याल रखना है। ख्याल रखते हुए बाउंड्रीज को बनाकर उसके बाद लोगों की हीलिंग करनी है। अपना फायदा नहीं उठाने देना है किसी को भी। ओके, ऑल राइट, और देख लेते हैं यहाँ पर क्या है आपके लिए <clears throat> guidance. इसके अलावा सो एनिमल्स को प्रोटेक्ट करना, उनका ख्याल रखना, कहीं पर भी आपको एनिमल्स दिखते हैं आप उनका ख्याल रख सकते हो, या you know आप कुछ ऐसा कोई सेंटर वगैरह बना सकते हो। अगर आपको ऐसे आप लोग बोलते हो ना कई बार जब मैं चैरिटी की बात करती हूँ कि आप पैसे भेज सकते हैं, मैं लोगों में ब्लैंकेट्स बांट रही हूँ, खाने पीने का सामान बांट रही हूँ, तो आप लोग बोलते हो कि एनिमल्स के लिए कुछ करो। तो अगर आपके दिल से आवाज़ आती है कि एनिमल्स के लिए कुछ आपने करना है तो आप समझ जाओ कहीं ना कहीं वो Apka Soul Purpose है, इसीलिए आपके माइंड में वो चीज़ आई, आपके दिल में वो ख्याल आया, तो उसको पूरा करना है। अब कैसे आप उनको प्रोटेक्ट करोगे वो आपने सोचना है। जैसे मुझे हेल्प करनी थी तो मैंने एक जरिया बनाया कि अपने फैमिली से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि वो सपोर्ट करें, और अपनी तरफ से जो मैं कर सकती थी ब्लैंकेट्स वगैरह को लेके, खाने पीने को लेके, तो वो मैंने पूरा प्लान बनाया, टीम बनाई। तो वैसे आप भी कर सकते हो। ओके, गाइडेंस क्या है आपके लिए? Choose to empower yourself. Realize that you do have the ability to enhance your life each day. <clears throat> Okay, ये मैसेज आप लोग ना एक बार इसका वो ले लो स्क्रीनशॉट। एक तरीके से आपको ये बोला जा रहा है कि खुद को एम्पावर करने के लिए क्या कुछ करने की आवश्यकता है वो आप देखो, क्या चीज आपको अच्छा महसूस करवाती है, किससे आपको लगता है कि आप मोटिवेटेड फील करते हो, तो वो चीजें आपने करनी है। पेंटिंग, स्केचिंग, कुकिंग, लोगों से बात करना, वीडियोस देखना, क्या क्या ऐसा है, या बुक्स पढ़ना। मुझे बुक्स पढ़ना पसंद है जो कि मैं पढ़ नहीं पाती <laughs> हालांकि टाइम नहीं है, लेकिन मुझे अच्छा लगता है। तो वो आप देखो कि क्या है वो चीज़ जो आपको थोड़ा सा एनर्जाइज करती है, आपको बूस्ट करती है, वो आप करिए और उसके बाद अपने गोल्स आप पूरे कर सकते हो। ओके, सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। इसके बाद भी अगर आपके कोई सवाल हैं आप कमेंट करो। इस वीडियो के सारे कमेंट्स देखने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगी और आपको रिप्लाई भी दूंगी क्योंकि soul purpose का रीडिंग है। Okay, all right guys, so फिर मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye.
हेलो गाइस, तो जिन्होंने भी चूज किया है ब्लैक टर्मलिन ब्रेसलेट को, जो कि कुछ इस तरीके से है, बड़ा ही सुंदर दिखता है ये। और जिन्होंने चूज किया है ग्रुप नंबर टू को, तो सबसे पहले देखेंगे कि आपके लिए मैसेज क्या है जो कि इस कार्ड में है, और उसके बाद देखेंगे कि Apka Soul Purpose kya hai। So surrender to silence. हम्म तो जिन्होंने भी ब्लैक टर्मलिन को चूज किया है या ग्रुप नंबर टू को चूज किया है, हो सकता है कि अभी आपकी लाइफ में काफी कुछ चल रहा है, बहुत शोर सा है, बहुत भाग दौड़ सी है, स्टेबिलिटी नहीं है, सब कुछ ना हवा हवा में है, उड़ा उड़ा सा, एंड आपको समझ नहीं आ रहा कि कौन सा डायरेक्शन लेना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, किससे बात करनी चाहिए। मेंटल पीस नहीं है, बहुत कुछ है हैंडल करने के लिए, आ, बहुत उलझी हुई सी एनर्जी हो सकती है अभी हाल फिलहाल में हो, परिस्थितियां ऐसी हों। तो आपको ये बोला जा रहा है कि थोड़ा सा आप अगर समय निकालकर मेडिटेशन कर सकें, थोड़ा सा शांत रहकर अपने आसपास के वातावरण को महसूस कर सकें, तो ये काफी हद तक आपकी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको दे देगा। ये ये जो आप एक माहौल बनाओगे, ये माहौल आपको आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे देगा। ओके, अब देखो ये आ, किस तरीके से आपसे रेजोनेट हो रहा है। मतलब बोला आपको ये गया है कि थोड़ा सा टाइम निकालो खुद के लिए, मेडिटेशन करो, योगा करो, अगर कुछ नहीं कर सकते हो तो शांत थोड़ी देर बैठना है आंखें बंद करके। आप जब सांस लेते हो और छोड़ते हो तो ये जो एक प्रक्रिया होती है ना, इस पर थोड़ा सा ध्यान लगाना है, महसूस करना है कि कैसा लग रहा है बॉडी में, अंदर कैसा लग रहा है। ओके, तो कुछ दस या पांच या दस मिनट आपको खुद को देने हैं। सुबह सुबह कर सकते हो या सोने से पहले कर सकते हो। जिस शांत होके बैठ जाओ, मोबाइल जो है वो साइड में रख दो, थोड़ा सा उसको चाहे तो स्विच ऑफ कर दो, एंड uh, सारा टीवी एंड जो भी आसपास का साउंड है उसको थोड़ा बंद करो और शांति से बैठो। तो अंदर कौन सा शोर हो रहा है ना, उसकी आवाज आपको आएगी। अभी बाहर के शोर की वजह से अंदर के शोर को आप सुन नहीं पा रहे और आप कंफ्यूज हो। ठीक है, तो आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा प्रैक्टिस करो। आप चाहो तो कैंडल के साथ कर सकते हो, क्योंकि जब मैंने ये शुरू किया था तो कैंडल्स का सहारा लिया था। कैंडल्स ना बहुत जल्दी आपको आ, किसी भी अवस्था में पहुंचाने के लिए ना हेल्पफुल होती है वो। मतलब आप कैंडल्स लगाओगे, मेडिटेशन करोगे या शांत ही बैठोगे ना कुछ देर के लिए, तो आपके इस काम में ना वो हेल्प करती हैं आपको स्टेबल रहने के लिए। आपको आप आप कंसंट्रेट कर पाते हो, आपका ध्यान नहीं भटकता, कुछ है ऐसा मुझे लगता है, मुझे नहीं पता सबको क्या लगता है, लेकिन कैंडल्स के साथ में मेरा एक्सपीरियंस ऐसा है, तो मुझे कैंडल्स बहुत पसंद है। तो अगर आपको, आप ट्राई कर सकते हो, अगर अभी तक आपने ट्राई नहीं किया तो आप ट्राई कर सकते हो कि कैंडल्स आप ले लो और कोई भी कलर चलेगा, ठीक है। बहुत से लोगों का सवाल होगा कौन से कलर का दी, कोई भी कलर चलेगा, लेकिन कैंडल्स के साथ ना एक बार ये करके देखो आप, ओके। यस, सो ये मैसेज है आपके लिए। अब देखते हैं आपकी क्या एनर्जी है, क्या Apka Soul Purpose है। Alright, group number two, black tourmaline. Let's see. Queen of Wands, Nine of Cups, Two of Wands, Seven of Swords. Okay. Mm-hmm. Page of Cups, Strength, Ace of Cups, Four of coins यानी कि four of pentacles and seven of cups, three of cups. Hmm so मुझे ऐसा लगता है कि जिन्होंने भी सरेंडर टू साइलेंस को चूज किया है, एक्चुअली उनको कोई तो डिसीजन लेना है, इसीलिए वाला मैसेज आया आपके लिए। कोई डिसीजन आप लेना चाहते हो और कई सारे लोगों से इस बारे में बात कर रहे हो, और वही होता है, अगर आप चार लोगों से बात करोगे वो अपना अपना एक्सपीरियंस आपके सामने रखेंगे और ये नॉर्मल है। मतलब आप किसी से भी बात, सी एक किसी विषय पर सभी के विचार एक जैसे नहीं हो सकते क्योंकि सभी का अनुभव अलग है। अभी आप रिलेशनशिप की बात करोगे, जो कि मुझे यहाँ पर लग रहा है कि हो सकता है रिलेशनशिप को लेकर आप कोई फैसला लेना चाहते हो, तो अब रिलेशनशिप को लेकर अगर आप बात करोगे तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो कहेंगे कि रिलेशनशिप होना चाहिए, पार्टनर होना चाहिए, भले ही आपके झगड़े हों, भले ही प्रॉब्लम्स आए, डिफिकल्टीज हो जाए, आ, सामने आपको फेस करनी पड़े, लेकिन पार्टनर होना चाहिए, क्योंकि अकेलापन जो है ना वो सबसे बुरी चीज होती है, वो आपको खा जाता है। तो अकेलेपन से बचने के लिए पार्टनर का होना जरूरी है। झगड़े होते हैं, कोई नहीं चलता है, झगड़े तो फैमिली में भी होते हैं, ऐसे बोलेंगे। कुछ लोग ऐसे बोलेंगे कि नहीं, रिलेशनशिप में मत आओ, पार्टनरशिप वगैरह का मत सोचो, आप अकेले हो तो ज्यादा सुखी हो। जब आप रिलेशनशिप में आते हो ना तो एक और बोझ बन जाती है वो चीज, अगर आपके विचार नहीं मिल रहे तो इस झगड़े से जो डिप्रेशन आएगा उससे बचने के लिए आप अकेले रहो, वो ज्यादा अच्छा है। ओके, तो हर तरीके का आ, हर इंसान अपना एक एक्सपीरियंस आपके सामने रखेगा। अब आपके साथ क्या हो जाता है कि जब आप श्योर नहीं होते हो कि एग्जैक्टली आप क्या चाहते हो, आपकी सोल आपसे क्या चाहती है, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो। चार लोगों को सुनते हो, किसी की कोई बात अच्छी लगती है, किसी की कोई बात अच्छी लगती है, किसी की कोई बात बुरी लगती है, और ऐसे करके करके आप जहां से शुरू हुए थे वहीं पर आप आकर वापस रुक जाते हो, यानी कि कोई फैसला आप नहीं कर पाए उस स्थिति में। आपके साथ क्या है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के साथ में आपकी रीडिंग शुरू हुई है, तो ये तो समझ आता है कि आप अभी हाल फिलहाल में अपना पास्ट भुलाकर कुछ नया करने के मूड में हो और बहुत एक मैं देख रही हूँ जोश में हो एंड पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने की आपकी इच्छा, और आप बढ़ रहे हो और बहुत सी चीजों पर आपने काम किया है, आपने हीलिंग भी करी है, और फिर से एक वही ना कि 2024 जो है वो मैं अच्छा बनाकर रहूंगी, ये रेजोल्यूशन आपने लिया और आप आगे बढ़े, सब चल रहा है। बट रिलेशनशिप की जब बात आती है, वहां पर भी आप चाहते हो शुरुआत करना, वहां पर भी एक और चांस खुद को देना चाहते हो, लेकिन थोड़ा सा डर लग रहा है। तो आपको लगता है कि शुरुआत करना अच्छा है, लेकिन थोड़ा सोच समझ कर करना चाहिए ताकि फिर से वही गलती ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि इतनी एनर्जी मैंने मैंने खुद के अंदर भरी है वो एनर्जी फिर से निकल जाए, ऐसा ना हो कि इतना हाई एनर्जी में मैं आई हूँ वापस से लो हो जाए।
तो पूछताछ करके आगे बढ़ते हैं, बातचीत करके आगे बढ़ते हैं, फिर एक मौका देंगे, क्योंकि ये चीज भी ट्राई करनी है, इस तरफ भी आगे बढ़ना है। तो ऐसे करते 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 अभी ऐसा आपको समझ आया कि चार लोगों से बात करना भी जरूरी है। एट द सेम टाइम अगर हम अपना soul purpose फॉलो करेंगे तो अगर कोई अच्छा मैच नहीं भी मिला तो हो सकता है वो चेंज हो जाए, उसका एटीट्यूड चेंज हो जाए। कुछ ऐसा आपने सोचा है कि मिरेकल्स हो सकते हैं अगर हम soul purpose को फॉलो करें। तो मैं भी आपने कल वाला रीडिंग देखा है <laughs> कि आप soul purpose फॉलो करोगे तो मिरेकल्स होंगे। तो या तो आप किसी को जानते हो, उनके लिए आप soul purpose फॉलो करना चाहते हो कि उनके साथ आपको आगे बढ़ना है, लेकिन डर लग रहा है कि कहीं वो चीट ना कर दें, तो उस धोखे से बचने के लिए आप soul purpose पूरा करना चाहते हो, या फिर चार लोगों से बात करने के बाद में जो कंफ्यूजन आपका बना है उस कंफ्यूजन से बाहर निकलने के लिए आपको लगता है soul purpose फॉलो करो और सीधे यूनिवर्स आपको दिखा देगी कि आपका जो ट्रू soulmate है वो कौन है और उसके साथ आपको आगे बढ़ना है। तो मुझे यहाँ पर जितना लग रहा है रिलेशनशिप को लेकर ही लग रहा है, और सारी चीजों में तो आप नंबर वन हो, यहाँ पर भी हो, लेकिन यहाँ पर शायद लक आपका काम नहीं कर रहा। बाकी चीजों में ऐसा लग रहा है कि जैसे जैसे आप पॉजिटिव होते जा रहे हो वैसे वैसे आपके काम बनते जा रहे हैं। I am very happy for you. So ये रीजन हो सकता है आपकी रीडिंग देखने का। कुछ लोगों के लिए मुझे ये लग रहा है कि आपके सामने शायद दो ऑप्शंस हैं और आपको समझ नहीं आ रहा कि आपका twinflame कौन है और आपका कार्मिक कौन है। सो, आपको लगता है कि अगर आप अपना soul purpose फॉलो करना शुरू करोगे तो यूनिवर्स आपको क्लैरिटी दे देगी और आप फिर उसी व्यक्ति के साथ आगे बढ़ोगे जिसके साथ में आपकी डेस्टिनी है या जिसके साथ में खुशियां हैं, राइट right? वो चीज है। तो लेट्स सी क्या है आपके लिए। तो यहाँ पर आपके लिए आ गया है पार्वती का कार्ड, वेरी नाइस। उसके बाद यहाँ पर इस डेक से देखते हैं कि क्या है। हीलर। आप चाहें तो पाइल वन भी देख सकते हो, हो सकता है वो भी आपसे रेजोनेट करे। We have travel. ओ, आप एक अर्थ एंजल हो, पता है? हम्म, आपके कार्ड्स में आ रहा है talk to your angels instead of worrying, ask for divine guidance. Okay, So what's soul purpose? Parvati के कार्ड के साथ ये तो क्लियर हो गया कि या तो आप soulmate या twinflame जर्नी में हो या वो जर्नी चाहते हो। और अगर इस कार्ड के बारे में आप जानोगे तो इसमें है कि जब आप किसी को प्रेम करते हो, किसी को अपने जीवन में चाहते हो ना, तो माँ पार्वती के जैसा होना चाहिए, ऐसे बोलते हैं। तो आपको पता है ना कैसे आ, माता पार्वती ने शिव जी को पाया था। <laughs> शिव जी उनको बार बार बोल रहे थे कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, विवाह नहीं हो सकता, लेकिन वो तो जिद पर लगी हुई थी। तो जितना इनर वर्क रिक्वायर्ड था उन्होंने वो किया, उसके बाद भी उनका डेडिकेशन देखने लायक है। तो वो डेडिकेशन चाहिए। तो हाँ, अगर आप soul purpose का रीडिंग देख रहे हो, बिल्कुल सही कर रहे हो, और आपको बोला भी गया है गिव अप नहीं करो, आप आगे बढ़ो, आपको सक्सेस मिलेगी। अब soul purpose के लिए हीलर बनना Apka Soul Purpose है। आ, आप हील कर सकते हो लोगों को, स्पिरिचुअल गिफ्ट है ये आपका हीलिंग का, तो भगवान ने दिया है आपको ये गिफ्ट, जो कि आप खुद के लिए और दूसरों के लिए आ, प्रयोग में ला सकते हो, शेयर कर सकते हो एक्चुअली। अच्छा, अब यहाँ पर एक तो आ, तरीका ये है कि आप ट्रैवल करें और ट्रैवल करते हुए लोगों की हीलिंग करें। अब ये किस तरीके से कर सकते हो आप देखो। Okay, your life purpose involves travelling. Maybe आप लोगों की काउंसलिंग कर सकते हो जगह जगह पर जाकर। अगर आपने देखा होगा कुछ लोग ये करते हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि गांव में जाकर, मेरे से भी कुछ लोग हैं कनेक्टेड जो कि ये काम करना चाहते हैं और कर भी रहे हैं, अभी छोटे स्तर पर कर रहे हैं लेकिन ऑफकोर्स वो बड़ा भी बनेगा, कि गांव-गांव में जाकर लड़कियों को बताते हैं सैनिटरी पैड्स के बारे में कि कैसे यूज़ करना है। सो, ये भी एक हीलिंग का ही हिस्सा है, क्योंकि बहुत सी लड़कियों को नहीं पता इस बारे में, राइट? तो वो बता रहे हैं गांव में, स्पेशली जो बहुत छोटे गांव हैं उन, उनको नहीं, उन, वहाँ पर लड़कियों को नहीं पता कि कितना ज़रूरी है यूज़ करना। तो वहाँ गांव में जाकर लड़कियों को बताना कि पैड्स यूज़ करने हैं, किस तरीके से हाइजीन का ख्याल रखना है, ये सब कुछ करना। या मैंने कई बार देखा है कि बहुत से डॉक्टर्स हैं जो कि छोटे-छोटे गांव में जाकर लोगों को बताते हैं कि ये जो हेल्थ इश्यूज हैं इनका इलाज हो सकता है या किस तरीके से हो सकता है, या अगर एक हफ्ते वो ट्रीट कर दें उससे भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाता है। कुछ दवाइयाँ दे देते हैं दो तीन महीने के लिए कि आप ये रखो और इससे आप अपनी हीलिंग कर सकते हो, मतलब ऐसे ऐसे लेना है, तो इस तरीके से भी ट्रीट कर रहे हैं आ, लोगों को जो जिनके पास पैसा नहीं है, जिनको जानकारी नहीं है। तो ये चीज़ें हैं। तो वही है कि वो जगह जगह जाते हैं, ऐसी ऐसी जगहों पर जाते हैं जहाँ पर जाना बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी वो कोशिश करते हैं, जाते हैं, लोगों को ट्रीट करते हैं, लोगों को एजुकेट करने की कोशिश करते हैं, उनकी नॉलेज बढ़ाते हैं कि कैसे हेल्थ का ख्याल रख सकते हैं या कुछ और भी हो सकता है। मतलब ये मैंने देखा है तो मैं बता रही हूँ कि लोग करते हैं, वैसे आप भी कर सकते हो।
ओके, तो आपका कहीं ना कहीं soul purpose ये है कि आप लोगों को हील करो, और अगर इसमें आप ट्रैवल इन्वॉल्व कर लेते हो, यानी कि लोगों तक पहुंच पहुंच कर उनको समझाना बताना, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। अगर पर्यावरण से जुड़ी जानकारी आप लोगों को दे सकते हो कि पर्यावरण को सुरक्षित रखो, पेड़ पौधे मत काटो, उसका बुरा इस्तेमाल मत करो, तो ये भी बहुत अच्छा रहेगा। तो आप ऐसी जगहों पर जा सकते हैं जहाँ पर पेड़ पौधे बहुत हैं और लोग उनकी कदर नहीं कर रहे। यहाँ पर ये भी है मैसेज आपके लिए। तो पेड़ पौधों की हीलिंग आप कर सकते हो, उनका ख्याल रखना, जगह जगह जाकर पेड़ पौधे लगाना, राइट, ये भी एक काम है। आप इसमें भी आपको ट्रैवल करना पड़ेगा। आप जाएं, एरिया देखें कि कहाँ पर पेड़ पौधे नहीं हैं, तो वो एक ना अपना पूरा एक संगठन बना सकते हो और आप गए और वहां पर जाकर आपने पेड़ पौधे लगाए और वहां की गवर्नमेंट से बात करके, you know, जो कुछ लोग हैं कि भाई यहाँ पर हम चाहते हैं कि पेड़ पौधे लगे, इनकी केयर होए, वो सब कर सकते हो अपने लेवल पर। अगर आप अभी बहुत बहुत बड़े लेवल पर नहीं कर सकते तो छोटे लेवल पर करो, तो ये आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं Apka Soul Purpose है, लोगों की हीलिंग करना, पेड़ पौधों की भी हीलिंग करना एंड <clears throat> travel करते हुए, ठीक है, ट्रैवल करिए एंड uh, लोगों तक ये जो मैसेजेस हैं वो पहुंचाइए। तो ये कहीं ना कहीं Apka Soul Purpose है, ठीक है, ये आपको कंप्लीट करना है। I hope कि आपको समझ आया हो। आपको और डिटेल चाहिए तो आप बता देना। Spend the day with God, आपको ये भी बोला गया है कि आप थोड़ा समय भगवान के साथ बिताओ। ये दोनों मैसेजेस सी एक जैसे ही हैं, ओके। सो जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ, हो सकता है उसको बहुत अच्छे तरीके से अगर आप मेडिटेशन करोगे या थोड़ी देर चैंटिंग करोगे या शांत भी बैठोगे तो उससे भी समझ आ जाएगा एग्जैक्टली मैं क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है ना। तो थोड़ा भगवान के साथ में आप समय बिताएं और अपने इस soul purpose को पूरा करें। तो जैसे ही आप ये करना शुरू करोगे ना, आपके लाइफ के जो ऑब्स्टिकल्स हैं वो हटना शुरू हो जाएंगे और आप देखना आपको बड़ा सुकून भी मिलेगा। एक आर्टिकल मैंने पढ़ा था जिसमें आ, कुछ टिप्स उन्होंने दिए थे कि अगर आप डिप्रेशन में हो तो उससे बाहर कैसे निकलो, तो उन्होंने ये भी एक ऑप्शन दिया था और चैरिटी का भी ऑप्शन दिया था जो आप लोग करते हो अभी। <laughs> जब मैं बोलती हूँ ना कि आप अपने घर से कपड़े भेज दो, खाने पीने का सामान भेज दो, तो आप जब भेजते हो तो आपको अच्छा लगता होगा, राइट?
डिप्रेशन से निकलने का एक तरीका है ये। वो बोलते हैं चैरिटी करना चाहिए, तो मन को सुकून मिलता है जब आप किसी और के लिए कुछ करते हो तो। अब वैसे देखा जाए तो हम लोग क्या कहते हैं, अरे हम क्यों दे दें उनको कपड़े, हम क्यों पैसे दे दें, हम क्यों खाने का सामान दे दें, हम अपने ऊपर नहीं यूज करेंगे। लेकिन वही है कि सेटिस्फैक्शन नहीं रहता, आपके पास सब कुछ है लेकिन फिर भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो। अब मानो या नहीं मानो, लेकिन ये चीज काम तो करती है देखो। ओके, सो ऐसा है, तो आप ये कर सकते हो। पेड़ पौधों का ख्याल रखना, लोगों का ख्याल रखना, जा जाकर जगह जगह पर लोगों को शिक्षा देना किसी भी विषय पर जो आपको लगता है कि अभी लोग नहीं जानते हैं, अवेयरनेस फैलाना जरूरी है, तो कर सकते हो ये। तो ये आपका पर्पस है। <laughs> ऑलराइट, सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी तो मुझे जरूर बताएं, और कोई सवाल है तो आप पूछ लेना कमेंट में, आपको जवाब दूंगी। ओके, चलिए कल मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hello guys, तो अगर आपने चूज किया है ग्रीन एवेंचरिन ब्रेसलेट को, और अगर आपने चूज किया है ग्रुप नंबर थ्री को, तो चलिए देखते हैं सबसे पहले तो आपके लिए मैसेज क्या है और फिर देखेंगे Apka Soul Purpose kya hai। सो मैसेज है यहाँ पर surrender negative thinking, very good. Okay, तो मे बी आपको काफी सारे निगेटिव थॉट्स आते हैं और मे बी आप उनको अपने पास रखते भी हो। तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि थोड़ा सरेंडर करो इस एनर्जी को। निगेटिव थॉट्स क्यों आते हैं गाइस, क्या लगता है आपको? मुझे ऐसा लगता है निगेटिव थॉट्स तब आते हैं जब हम बहुत ज्यादा फ्यूचर का सोच रहे होते हैं या फिर हम अपने पास्ट का सोच रहे होते हैं। निगेटिव थॉट्स तब आते हैं। पास्ट का सोच के कैसे आते हैं कि हमारे साथ ये बुरा हुआ था, अब फिर से हो जाएगा, ऐसा, या मेरे साथ भगवान नहीं है। अच्छा, पास्ट में हुआ था और हो जाएगा, प्रेजेंट में क्या है उस पर फोकस नहीं है, हो जाएगा था एंड ग, यहां पर जिंदगी अटक जाती है, तब ये निगेटिविटी ना हम पर हावी होती है। और प्रेजेंट का भी, अगर प्रेजेंट में चीजें बेहतर नहीं चल रही हैं तो हम अगेन पास्ट से उसको जोड़ते हैं और फिर फ्यूचर से भी जोड़ते हैं। अभी अगर ये हाल है तो फ्यूचर में क्या होगा, या पास्ट में जो चीज हुई थी कहीं वही तो नहीं अभी भी हो रही है और मुझे समझ नहीं आ रहा, ये इससे होता है। लेकिन सिर्फ अगर आप प्रेजेंट पे फोकस करो तो मुझे ऐसा लगता है कि आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का सोचोगे, ना कि ये कि बुरा क्या होगा, क्या होने वाला है, क्या हुआ था, ये सब नहीं। जैसे मान लो अभी आपको भूख लगी है तो आप खाना बनाने के लिए जाओगे, राइट? अगर प्रेजेंट का सोचते हो, भूख लगी है खाना चाहिए, खाना बनाने जाएंगे। अगर आप पास्ट में जाते हो, मैंने तब खाना बनाया था ना, उस बारी मुझे चोट लग गई थी, तो बस निगेटिविटी आ गई। तो क्या करना है ना कि हमें थोड़ा पास्ट से भी दूर रहना है और हमें थोड़ा फ्यूचर के बारे में भी कम सोचना है। उतना सोचो जितना कि ज़रूरी है। जैसे बात सेविंग्स की आती है तो वहां पर मैं बोलती हूँ कि फ्यूचर का थोड़ा सोचो, क्योंकि भाई सेविंग्स नहीं करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। लेकिन हर बात में फ्यूचर का सोचना not good, okay. तो ऐसा है, तो आपको वही बोला गया है कि थोड़ा ना प्रेजेंट में रहना सीखो और जो है उसके लिए ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करना सीखो। हाँ, यूनिवर्स को thank you बोलना सीखो, भगवान जी को thank you बोलना सीखो, ना कि जो हो गया उसके लिए गम में रहना है, रोना है, पछताना है और पास्ट के जो डर है, फेयर है, उसको यहाँ पर प्रेजेंट में लेके आना है और ना ही उसको फ्यूचर के लिए मैनिफेस्ट करना है। थोड़ा सा ना वर्तमान में रहने की कोशिश करो, करोगे तो आपके लिए अच्छा होगा। ओके, हम्म, तो हम देखते हैं Apka Soul Purpose kya hai, पता लगाते हैं। चलो, और जल्दी जल्दी से आपने जो अभी मैनिफेस्ट किया है उसको कमेंट में लिखो और मुझे ये भी बताओ कि स्क्रिप्ट राइटिंग कितने लोग करते हैं, मैं जानना चाहती हूँ, क्योंकि लगातार अभी मैं बोल रही हूँ वीडियोस में, जानना चाहती हूँ कितने लोग सुन रहे हैं। स्क्रिप्ट राइटिंग आपको नहीं छोड़नी है किसी भी कीमत पर, ठीक है। ये ना गांठ बांध लो इस बात को कि जैसे खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, वैसा हमें अपनी जो विशेज हैं, अपनी जो मैनिफेस्टेशन है, उसको डायरी में उतारना ही उतारना है एवरी डे। सो यहाँ पर है सबसे पहले तो आपके लिए किंग ऑफ कॉइन्स, यानी कि किंग ऑफ पेंटिकल्स। दूसरा यहाँ पर आता है the emperor, okay, the empress, very nice, and the moon, okay, devil, king of wands, nine of wands, ace of cups, ten of pentacles. Actually आप फ्यूचर को लेकर सच में बहुत परेशान हो। आपके लिए आया भी एम्परर एंड एम्प्रेस की एनर्जी है यहाँ पर। सो, कहीं ना कहीं एक माता पिता का रोल अदा कर रहे हो आप और इसी वजह से चिंतित हो भविष्य को लेकर। ऐसा भी हो सकता है कि ये चिंता आपकी आपके पेरेंट्स के लिए हो। जैसे कि मान लो आपकी शादी नहीं हो रही है, आपको पता है आपके पेरेंट्स परे, परेशान है बहुत ज़्यादा इस बात को लेकर, शादी नहीं हो रही है, कैसे होगी, क्या होगी, तो वो भी एक रीज़न हो सकता है आपके डर का। और नहीं तो खुद ही उस रोल में हो, हो सकता है आप माँ बाप हैं, आपके बच्चों के लिए परेशान हैं। हम्म यहाँ पर कोई तो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी है, उसकी ज़िद की वजह से भी आप परेशान हो। मुझे बताइएगा ये कौन है? एक ज़िद है, आपकी हो सकती है, आपके फादर की हो सकती है, कुछ तो है, और इसी वजह से ये नेगेटिव थॉट्स आते हैं। मून की एनर्जी है, डेविल की एनर्जी है, तभी यहाँ पर सरेंडर, नेगेटिव थिंकिंग का कार्ड आया। नाइन ऑफ वॉन्ड्स भी है, लेकिन ये निगेटिविटी ना जिद से ही आ रही है। मुझे एग्जैक्टली ऐसा ही चाहिए, नहीं मिला तो हम डेविल की एनर्जी में आ जाएंगे। हम्म, ऐसा है। ओके, एक परफेक्ट लाइफ चाहिए आपको, तो क्या परफेक्ट लाइफ हमें मिल सकती है? ये सवाल खुद से करो। पॉसिबल है ये? दुनिया में कोई परफेक्ट नहीं होता। हम कोशिश करते हैं परफेक्ट बनने की, लेकिन परफेक्ट बन नहीं पाते, और ये चीज़ आपको समझनी होगी और इसके साथ, इस सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। और अगर कोई और आपसे ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि आप परफेक्ट बनो, तो फिर वो गलत एक्सपेक्टेशंस हैं उनकी, तो आपको वो उनको बताना है। यस, हम्म, बुद्धि। <laughs> ओके, टू बी ऑनेस्ट मुझे यहाँ पर कोई बहुत बड़ी दिक्कत नज़र नहीं आ रही गाइस। I am sorry अगर आपको सुन के बुरा लगे, लेकिन यहाँ पर जो प्रॉब्लम्स है ना, वो किसी की जिद की वजह से, आपके खुद की जिद की वजह से है। और मुझे ऐसा लगता है कि soul purpose मैं आपको बता दूंगी ना, उसके बाद भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स में आप, अ, मतलब उनसे पूरी तरीके से निकल नहीं पाओगे जब तक आप अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करते। या किसी और का एटीट्यूड ऐसा है तो उसको आप थोड़ा इग्नोर नहीं करते। ओके, soul purpose आप पूरा करो, उसके बाद भी अगर ये वाला एटीट्यूड रहता है तो चिंता परेशानी आपको लगी रहेगी। ठीक है, तो थोड़ा ये चेंज करने की कोशिश करो। अगर आपका ये ऐसा एटीट्यूड है, आप खुद को चेंज करो, और किसी और का है तो उनको एंटरटेन करना बंद करो। स्ट्रेंथ, क्रिस्टल्स। ओके, सो आपको बोला गया है सबसे पहले तो कि अपने एंजल से बात करना थोड़ा शुरू करो आप। एक्चुअली uh, मैं देख रही हूँ आपकी लाइफ में काफ़ी सारे स्ट्रगल्स रहे हैं पास्ट में, अभी तो नहीं, बट उसकी वजह से आप मजबूती बने हो, आप कमज़ोर तो नहीं हुए, मजबूत बने हो। अब मजबूती होनी भी चाहिए लेकिन लिमिट से ज़्यादा नहीं। अभी यहाँ पर मजबूती अगर असभ्यता का रूप ले ले तो फिर वो दिक्कत है। मतलब एक होता है कि आप एक्सपीरियंस्ड हो और आप लोगों से शेयर कर रहे हो अपना एक्सपीरियंस और अपने एक्सपीरियंस से अपनी लाइफ आगे बढ़ा रहे हो। एक रहता है किसी पर कंट्रोल करना कि मुझे सब कुछ पता है और तुम मेरी सुनो और सुनकर ही रहो, अगर नहीं सुनोगे तो कुछ भी, तो वो गलत है। मुझे ऐसा लगता है आप उस वाली स्टेज पे जा रहे हो, which is not good. चाहे आप माँ हो, चाहे आप पिता हो, चाहे आप बच्चे हो, अपनी बात को समझाओ, किसी पर थोपो मत, कंट्रोल मत करो किसी को। और अगर आपकी लाइफ में कोई और है कंट्रोल करने वाला तो उनको भी ये बताओ कि ये नहीं चलेगा, कंट्रोल नहीं कर सकते। आप समझा सकते हो, कंट्रोल नहीं कर सकते, कंट्रोल करना गलत है। ओके, हम्म तो जो भी अगर आपकी एनर्जी है जिद वाली तो आपके लिए है कि हाँ ठीक है, बट इसको बढ़ने मत दो, जिद मत बनाओ, एक्सपीरियंस बनाओ, जिद मत बनाओ, ठीक है। और अपने एंजल से थोड़ा बात करना सीखो, मेडिटेशन वगैरह करो, थोड़ा स्पिरिचुअल गाइडेंस मिलता है उसे फॉलो करो। ऐसे मत बनो कि हाँ ये सारी बातें तो बताई जा रही हैं। अब जैसे हो सकता है अभी आप रीडिंग देख रहे हो, थोड़ी देर में कमेंट करो कि कुछ नहीं होता, सब बेकार है। ओके, तो ये वाला एटीट्यूड नहीं आपके लिए काम करेगा गाइज, ठीक है। soul purpose आपका ये है कि आप क्रिस्टल्स के साथ में थोड़ा काम करें। आ, हो सकता है कि क्रिस्टल्स की अच्छी पहचान हो आपको, अगर नहीं है तो पहचान आप कर सकते हो, उसके बारे में थोड़ा रिसर्च करो, जानो कौन सा क्रिस्टल कैसे काम कर सकता है, और क्रिस्टल्स की हेल्प से आप लोगों की हीलिंग करो। ये Apka Soul Purpose है। अब आप देखो आपसे कैसे ये रेजोनेट हो रहा है, ठीक है। आप क्रिस्टल्स का यूज कर सकते हो एंजल से बात करने के लिए, कई सारे टेक्निक्स हैं, और लोगों को हील कर सकते हो क्रिस्टल्स के जरिए, ठीक है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि आ, आप क्रिस्टल्स को लेकर एक वेबसाइट बना दो, वो नहीं। क्रिस्टल हीलिंग का मतलब है आ, जैसे रेकी हीलिंग होती है उसमें क्रिस्टल्स यूज होते हैं, कुछ लोग हैं वो नहीं करते, कुछ लोग करते हैं। तो आपको क्रिस्टल्स के साथ में लोगों की हीलिंग करनी है। अब चाहे आप उसको प्रोफेशन बनाओ, चाहे आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर दो, जो भी है, लेकिन आप इसकी हेल्प से काम कर सकते हो। बताने की ये कोशिश कर रही हूँ। आपको सिर्फ ऐसा नहीं करना कि क्रिस्टल्स अपने स्टोर पर रख के और सेल कर दिए, वो नहीं, आपको हीलिंग करनी है, प्रॉपर हीलिंग करनी है क्रिस्टल्स के साथ। अब वो आप सीख सकते हो, या तो कई सारे कोर्सेज हैं, सामने से हो या ऑनलाइन, और उसके जरिए आप हीलिंग करो। ये है Apka Soul Purpose, अगर मैं आपको समझा पा रही हूँ तो ठीक है। तो क्रिस्टल्स में थोड़ा इंटरेस्ट लेके आओ, अगर नहीं है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं है तो थोड़ा इंटरेस्ट जगाने की कोशिश करो और इसके साथ में आप you know आगे बढ़ सकते हो। डेयर टू बी क्रिएटिव, अगर अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो क्रिस्टल्स के साथ तो वो भी। एक्ट रादर देन वेट। ऐसा भी हो सकता है कि आप सोच, आपने सोचा हो कि आपको हीलिंग करनी, हीलिंग वर्क करना है, क्रिस्टल्स के साथ में आगे बढ़ना है, लेकिन आप डिले कर रहे हो कि कल करेंगे, कल करेंगे, कल करेंगे, और बहुत से काम है जिनको आप पूरा कर रहे हो, इसको टाइम नहीं दे रहे। तो यहाँ पर अगेन आपके लिए मैसेज है कि डिले मत करो, डिले करने से कुछ नहीं होगा। आ, वही है कि काम अटके रहेंगे, soul purpose नहीं करोगे तो काम अटकेंगे, ठीक है। तो आप कर डालो, अभी से शुरू कर दो, कोई कोर्स लेना शुरू कर दो और इस पर काम करना शुरू करो, लोगों से बात करो कि भाई आप हीलिंग करते हो, और लोगों वही है इंट्रोड्यूस करो ना, लोगों को पता कैसे चलेगा कि आप हीलिंग कर रहे हो, है ना। तो लोगों को बताओ और ये काम शुरू करो अपना, ओके। ऐसा है। क्रिएटिव एक्सप्रेशन, अगेन यहाँ पर क्रिएटिविटी का यहाँ पर भी मैसेज है और यहाँ पर भी है, तो काफी क्रिएटिव हैं आप, तो इस पर काम करो। अगर क्रिस्टल्स के साथ में कर सकते हो तो उनके साथ करो, अगर पेंटिंग वगैरह कर सकते हो तो उसके साथ करो, मतलब क्रिएटिव तरीके से आप लोगों की हीलिंग कर सकते हो। आप देख लो भी क्या करना है आपको, ओके। मेरे हिसाब से क्रिस्टल्स के साथ आपको आगे बढ़ना चाहिए, आपका बहुत अच्छा और पुराना कनेक्शन है, तो इसके साथ आप काम करो। पहले तो खुद काम करो, देखो किस तरीके से क्रिस्टल्स आपसे कनेक्ट होते हैं, और उसके बाद फिर दूसरों से कैसे उनको कनेक्ट करना है, इस पर आपको काम करना है। ऑलराइट, ओके गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। बहुत कुछ यहाँ पर बताने के लिए था नहीं, तो इसलिए मैं बहुत कुछ नहीं बता रही हूँ। I am so sorry because अभी आप लोग बोलोगे कि ये पाइल थोड़ा छोटा था, लेकिन वही है, जितने मैसेजेस मिलते हैं मैं उतने ही देती हूँ। कुछ ऐसा नहीं है कि मुझे टाइम देख के बताना है, बोलना ही है, कुछ नहीं है फिर भी बोलो, तो वो है। तो अभी बहुत कुछ नहीं था, थोड़ा सा था, तो मैंने आपको बताया। आई होप कि इससे आपको हेल्प मिली हो। इससे जुड़े कुछ सवाल करने हैं तो आप कर सकते हो कमेंट में, मैं देखूंगी, रिप्लाई करूंगी सबको। soul purpose का रीडिंग है तो मैं ट्राई करूंगी, क्योंकि बहुत कम लोग देखेंगे, मुझे पता है। <laughs> इतनी बार बोलने के बाद भी आ, बहुत ही कम लोग इस वीडियो को देखने वाले हैं, और उससे भी कम लोग लाइक करने वाले हैं, उससे भी कम लोग कमेंट करने वाले हैं, तो मैं रिप्लाई कर दूंगी, ठीक है। तो आप लोग कमेंट कर देना। सो, अगर पसंद आई है रीडिंग तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें भाई। And thank you so much. फिर मिलती हूँ कल के रीडिंग में। Till then take care, bye bye.